ठीक है, अगला कहता है मार्केट वैल्यू के हिसाब से, तो मार्केट वैल्यू में किसी का तो मार्केट वैल्यू दे ही नहीं रखा, सेम रहने वाला है, बस इक्विटी में बदल जाएगा। इक्विटी में नंबर ऑफ शेयर्स अगर आप पूछो ना तो एक लाख है, तो एक लाख इंटू में तीस हो जाएगा नंबर। अच्छा वो एक करोड़ था, एक रुपये प्राइस है मार्केट में। नहीं भाई ये मिसप्रिंट है थोड़ा क्वेश्चन में, ये एक लाख होगा, तो यहाँ पे तो सही है, उससे क्या फर्क पड़ता है, वहां से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा होगा। ये एक लाख शेयर है भाई, इसको काट देना, तो एक लाख इंटू में तीस, तीस लाख, वैसे भी क्या फर्क पड़ता है, तब भी तीस ही आएगा अगर आप लोगे तब एक रुपए का प्राइस, नहीं तब चेंज आ जाएगा। प्रेफरेंस शेयर कितने का है सर, कोई फर्क है नहीं, तीन लाख। टर्म लोन कितने का है, कोई फर्क नहीं, बारह लाख। रिटेन अर्निंग लेंगे नहीं, केई कोई बदलेगा नहीं, जीरो पॉइंट वन, ये वही रह जाएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन, ये वही रह जाएगा जो पहले था हमारा, क्योंकि कोई बदलाव हुआ ही नहीं है, zero point zero five two zero. चलिए तीस और पैंतालीस लाख, इसका आ जाएगा तीन लाख सत्ताईस हजार बासठ चार सौ, three three eighty nine four hundred. ठीक है, अब आ जाते हैं W A C C three eighty nine four hundred divided by पैंतालीस लाख इंटू हंड्रेड, ये ठीक आना चाहिए, एट पॉइंट, ये ठीक आना चाहिए सर, देख लीजिए। हाँ सिक्स फाइव आ रहा है ना, सेवन जीरो आ रहा है, हाँ सिक्स फाइव सेवन जीरो तो चलेगा, तीन चार पॉइंट तो ऊपर नीचे है, इसमें ज़्यादा फर्क थोड़ी है, और वो राउंड फिगर में आ रहा होगा वैसे भी, हाँ तो वो चलेगा वो तो, ये ठीक है। ये वाला गलत है भाई, मैं दोबारा बोल दूं, इसके आंसर पे रिलाई मत करना अभी, जो अभी करा था मैंने क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी हमारा हो जाता है डन। देख लेते हैं, no retain earning only include in book value. चलिए बताइए, क्लियर है सबको? तो अगले क्वेश्चन पे चलें। केपी कैसे निकाला? केपी के अंदर फॉर्मूला लिखा है केपी का। केपी का फॉर्मूला सर होता है KP is equal to dividend divided by NP into में हंड्रेड। तो डिविडेंड कितना आया? अगर नाइन परसेंट है तो सौ रुपए का है तो नौ आएगा, एनपी सौ रुपए रहेगा इंटू हंड्रेड करके।
सत्रह में डाउट है। चलिए देखते हैं सत्रह में क्या प्रॉब्लम है।